सिबिलियन को टार्गेट करने के जो इंसीडेंट्स पिछले कुछ रोज से जो हुए हैं जे अपने आप में दरिंडगी वहशत और दहशत का एक मेल है जिसमें बिल्कुल बेगुना जो लोग हैं जो समाज की सेवा में लगे हैं जिनका किसी से कोई लेना देना नहीं है उनक कम्यूनल रंग देने के लिए ऐसी किलिंग्स को ताके आपसी भाईचारा जो जहां पर कश्मीर में आपस में लोगों का है उसको नक्सान पहुंचे उसको ठेस पहुंचे उस तरह के रादे से जहां पर हो रहा है हम लोग को खेद है कि ये इंसिडेंट एक के बाद एक किस तरह की हुए जिसमें बेगना लोगों की जाने गई हैं हम लोग पहले जो केसिस हुए हैं उनके उपर वर्क कर रहे हैं और शिंदगर पुलीस काफी क्लिव उसमें हासल कर चुकी है और हम लोग बहुत जल्द ही जो इन केसिस में मलवस लोग हैं इस दैशत गर्दी संदगी और वैशत में जो लोग मलवस हैं जो इनसानियत को निशाना बना रहे हैं जो जम्मो किश्मीर का आपसी भाईचारा उसको निशाना बना रहे हैं जो जहां का लोकल अथास और वैल्यूज उसको निशाना बना रहे हैं मुझे लगता है कि इनको जल्दी बे अपनी जो जहां का एक रुएत है उसको दक्का लगाने के लिए उसको ठेज पहुचाने के लिए ये एक साज़श है कश्मीरी लोकल जो मुसल्मान है उसको बदनाम करने के लिए ये साज़श है जहां पर जो लोग अपना काम कारूबर करने के लिए पेट बरने के लिए जह दैशतगर्द इसका पमाना तैय नहीं कर सकेंगे दैशतगर्द दैशतगर्द और वो पार में जो जन्सीज पाकस्तान में बैठी उनके शारों पर इस तरह की नकलों हरकत इस तरह की साज़शे अंजाम दे रहे हैं तांकि कश्मीर को नुक्सान में रखा जाए कि जो बढ़ पहले तो जहां का स्टाफ जो स्कूल का है बड़े इस वक्त खौफ में है और बड़े दुख में सदमे में हैं उनका एक साथी जो उनके साथ टीचर थे जहां पर उनको निशाना बनाया गया है उनसे बात हुई थोड़ा बहुत आइडिया हुआ बाकी पुलिस अपने काम प झाल